नमस्कार, आप सभी का एक बार स्वागत है हमारे चैनल में। तो यहाँ पे आज हम डिस्कस करेंगे जो बहुत ही मच अवेटेड एक वैकेंसी थी पशुधन प्रसार अधिकारी की, LEO की, वो निकल चुकी है। अभी अभी विज्ञापन uksssc ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे रिलीज़ किया है। देखते हैं कितने पद हैं और परीक्षा तो बहुत जल्दी इन्होंने अनाउंस करी हुई है। इस नोटिफिकेशन के हिसाब से देखा जाए तो परीक्षा को 11 फरवरी के आसपास जो है वो कंडक्ट कराने की बात कराई गई है। चलिए पूरा विज्ञापन देखते हैं कि क्या इस विज्ञापन में है और समझने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, आज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आज की डेट इसमें पड़ी हुई है। यहाँ पे 8 जनवरी की डेट इसमें है। आप देख सकते हैं कि uksssc द्वारा जो विभिन्न जो समूह गौ के पद हैं उनके लिए विज्ञापन जारी किया गया है। आप देख सकते हैं आज की डेट है और ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो अंतिम तिथि है 30 जनवरी, यानी इस महीने की 30 तारीख को आप आखिरी जो है फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। और परीक्षा की जो अनुमानित तिथि है वो 1 से 3 फरवरी के बीच है। सॉरी, परीक्षा की अनुमानित तिथि जो है वो 11 फरवरी को है और 1 से 3 फरवरी के बीच में आप जो है अपने फॉर्म को करेक्शन में ला सकते हैं। तो देखते हैं, पढ़ते हैं किन किन पदों के लिए विज्ञापन निकाला है। सबसे पहले सबसे मुख्य विज्ञापन जो सबसे मच अवेटेड था पशुधन प्रसार अधिकारी का था। इसमें कुल 120 पदों के लिए विज्ञापन निकाल रखा है। इसमें दो टाइप के पद हैं, एक सीधी भर्ती के लिए है और एक जो, जो है विभागीय भर्ती के लिए है। तो सीधी भर्ती के लिए 108 पद हैं। 108 में से एससी के लिए 21 पद हैं, एसटी के लिए 4 पद हैं, ओबीसी के लिए 15 पद हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 10 पद हैं, जनरल कैटेगरी कैटेगरी के लिए 58 पद हैं। टोटल मिला के 108 पदों को इसमें रखा गया है। ये ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट सीधी भर्ती के लिए पशुधन प्रसार अधिकारी के लिए। और बाकी जो 12 पद हैं, 120 में से जो 12 पद हैं वो विभागीय भर्ती के लिए हैं। इसमें से भी जो कोटे वाइज है, जो जाति आधारित है, एससी एसटी के लिए भी रिस्पेक्टिव जो है सीट इन्होंने रख रखी है। ठीक है, अब बात करते हैं इसके लिए जो वेतन, ये लेवल 6 की जॉब होती है आपको पता है। और आयु सीमा की बात करें एज लिमिट की, तो 21 से 42 वर्ष तक की इसकी एज लिमिट रखी गई है। और सबसे मेन बात है शैक्षिक अर्हता, एजुकेशन क्वालिफिकेशन। इसके लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपको बीएससी होना चाहिए जी, बायोलॉजी आपका बीएससी में होना चाहिए, या एग्रीकल्चर से आप बीएससी हो, या फिर पशुपालन में पशुपालन से आप ग्रेजुएशन हो, तो इनमें से कोई भी एक विषय अगर आपके ग्रेजुएशन में है, या तो बायोलॉजी हो या तो एग्रीकल्चर हो या पशुपालन हो, एनिमल हस्बेंड्री हो, तो आप इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे मुख्य बात इसमें आप यहाँ पे देखें कि क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है कि पशुधन प्रसार अधिकारी पद के लिए चयनित अभ्यर्थियों से नियुक्ति के पूर्व न्यूनतम 2 वर्ष की अवधि के अथवा ऐसे प्रशिक्षण जैसा समय समय पर सरकार द्वारा विहित किया जाए पर जाने की अपेक्षा की जाएगी। यानी अगर आप इसमें क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको 2 साल की ट्रेनिंग करनी होती है।
और इसके अलावा यहाँ पे लिखा रखा है कि चयनित अभ्यर्थियों को दो वर्ष की जो ट्रेनिंग होगी उसमें कोई भी वेतन, मानदेय या कोई भी भत्ते नहीं दिया जाएगा। उसमें टोटल अभ्यर्थी को अपने खर्चे पे ही जो है ये करना होगा, ये यहाँ पे लिखा रखा है। अब देखते हैं सेकंड जो भर्ती है वो सहायक प्रशिक्षण अधिकारी रसायन विज्ञान, कुल इसमें तीन पद हैं और इसमें जो क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन आपको बता देते हैं। ये लिखे किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से रसायन या भूमि विज्ञान से बीएससी में वो बीएससी हो। इसके अलावा रेशम अधिदर्शक और प्रदर्शक की भर्ती है, इसमें रिक्ति दस पद हैं, रिक्तियों की दस पद हैं इसमें। और एज आप देख सकते हैं इसमें 18 से 42 साल है। शैक्षिक अर्हता अगर आप देखें तो इसमें इंटरमीडिएट इसमें मांगी गई है। इसमें लिखा गया है कि जीव विज्ञान या कृषि विज्ञान से इंटरमीडिएट जो पास हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। रेशम अधिदर्शक के लिए कुल दस पदों को इसमें रखा गया है। कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे रिस्पेक्टिव देख सकते हैं कि कितने कितने पद किस कैटेगरी के लिए हैं। एससी के लिए तीन पद हैं, एसटी के लिए एक है, ओबीसी डब्ल्यूएस के लिए नहीं है, जनरल के लिए छह पद हैं। तो इसी हिसाब से आप देखें। इसके अलावा रेशम निरीक्षक के लिए कुल तीन पद हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं रेशम निरीक्षक तीन पदों को रखा गया है। और मैं इसकी क्वालिफिकेशन बताता हूँ आपको। इसमें क्वालिफिकेशन है कि विधि द्वारा स्थापित जो है आपको बीएससी ग्रेजुएशन होना चाहिए, बीएससी जीवी बायोलॉजी सब्जेक्ट होना चाहिए आपके पास, या फिर कृषि विज्ञान होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हो तो इतने पदों पे ये वैकेंसी थी और कुल 136 पद हैं शायद। और देख सकते हैं कि 100 नंबर की लिखित परीक्षा होगी, ये जो रिस्पेक्टिव सभी में जो जर्नल होता है समूह के पदों के लिए वही होगा। मैं आपको फ़ी बताता हूँ कितनी इसका आपको फ़ी देना है, पेमेंट कितना करना है आपको। तो पेमेंट वही है जो सभी भर्तियों के लिए रहता है, यहाँ पे देख सकते हैं। जो जर्नल कैटेगरी है और ओबीसी कैटेगरी है उसके लिए 300 है, और एससी एसटी ईडब्ल्यूएस के लिए डेढ़ सौ है। दिव्यांग लोगों के लिए 150 है, जो ऑर्फन है, जो अनाथ अनाथ बच्चे हैं उनके लिए कोई भी फीस शुल्क नहीं रखा गया है। तो ये है भर्ती का डिटेल, आप ढंग से तैयारी करें। मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूँ कि जो पशुधन प्रसार अधिकारी की जो 2019-20 में भर्ती आई थी उसका पूरा कोर्स आप मेरे चैनल में देख सकते हैं। वहाँ से मैंने डिटेल में सभी कुछ बताया है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी करे हैं और मैराथन क्लासेस भी चलाई हैं। तो अगर आप भर्ती की तैयारी करना चाह रहे हैं तो आप मेरी प्लेलिस्ट में नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप पूरी मेरी प्लेलिस्ट को देख सकते हैं और अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं। Thank you so much, God bless you.